नमस्कार दोस्तों, YouTube Complete Course का यह हमारा सत्रहवां वीडियो है और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं filmora app से वीडियो एडिट कैसे किया जाता है। अभी तक आप सभी लोग यही सुनते आए होंगे, लैपटॉप पीसी के लिए सबसे बेस्ट सॉफ्टवेयर है फिल्मोरा, और फिल्मोरा से आप अपना प्रोफेशनल वीडियो एडिट कर पाइएगा। तो भैया जैसा क्वालिटी आपको लैपटॉप पीसी पे मिलता है वैसा ही क्वालिटी अब आपको आपके मोबाइल पे मिलने वाला है। आपका एंड्रॉयड फ़ोन हो या आपका आईफोन हो, सभी पे फिल्मोरा आ चुका है और फिल्मोरा से वैसा ही क्वालिटी आप निकाल सकते हैं, वैसे ही प्रोफेशनल वीडियो आप एडिट कर सकते हैं। और दोस्तों मैं आपको पहले ही बता दूं, यह कोई भी पेड प्रमोशन वीडियो नहीं है, मैं खुद इस एप्लीकेशन का इस्तेमाल करता हूं। और दोस्तों इसका सब्सक्रिप्शन भी आप लेते हैं तो एक बार आप पेमेंट कीजिएगा तो लाइफ टाइम के लिए ये आपके पास आ जाएगा। यही सबसे इसका अच्छा बात है और सारा आपको फीचर्स मिल जाएगा जो आपके वीडियो को प्रोफेशनल बनाने के लिए ज़रूरी है। और दोस्तों बहुत ही बेहतर क्वालिटी का यह आपको वीडियो एडिट करके देता है। तो अब चलिए हम सीधे चलते हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पर और आपको बताते हैं कि किस तरीके से हम filmora app से अपना वीडियो एडिट कर सकते हैं।
तो आ चुका हूं मैं अपने मोबाइल के स्क्रीन पर। तो सबसे पहले आपको प्ले स्टोर को ओपन करना है और filmora video editor and maker को डाउनलोड इंस्टॉल कर लेना है। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, उस पर क्लिक करके डायरेक्ट आप इसी एप्लीकेशन को डाउनलोड इंस्टॉल कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको ओपन करना है। ओपन करते हैं तो भैया फर्स्ट टाइम आपको कुछ इस तरीके से देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पर हमें वीडियो को एडिट करना है तो इस न्यू प्रोजेक्ट पर हम क्लिक कर सकते हैं, नहीं तो यहाँ पर नीचे की तरफ हमें प्लस का आइकन दिखाई दे रहा है, इस पर भी हम क्लिक कर सकते हैं। यहीं से हमारा दोस्तों वीडियो एडिट होगा। यहाँ पर क्लिक कीजिएगा तब और यहाँ पर क्लिक कीजिएगा तब, दोनों जगह पर क्लिक कीजिएगा तो सेम यहाँ पर चीज़ आपको खुलेगा, सेम तरीका से आप वीडियो को एडिट कर पाइएगा। तो चलिए हम न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करते हैं। उसके बाद भैया हमारा यह एल्बम के अंदर ऑल में सेट रहता है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देखते हैं ना, ऑल में आपका रहेगा तो वीडियोज भी दिखाई देगा, फोटोज भी दिखाई देगा, आपके फ़ोन में जितना सारा है वो टोटल आपको दिखाई देने वाला है। तो अब दोस्तों हमें सिर्फ वीडियो चाहिए, क्योंकि हम वीडियो एडिट करना चाहते हैं तो हमें सिर्फ वीडियो चाहिए। तो यहाँ पर वीडियोज पे हम क्लिक कर देंगे, हमारे फ़ोन में जितने सारे वीडियो रहेगा वो सारा का सारा यहाँ पर आ जाएगा। अगर दोस्तों आप चाहते हैं सारा का सारा फोटो आपको दिखाई दे तो फोटो पे क्लिक कीजिएगा तो सारा का सारा फोटो आपको यहाँ पर दिखाई देने वाला है। चलिए हम वीडियो पे क्लिक करते हैं। अब दोस्तों जिस भी हमें वीडियो को एडिट करना है उसके ऊपर इस तरीके से हम टाइप करेंगे, एक लिखा हुआ हमें मिल जाएगा। दूसरा पे क्लिक करेंगे तो दो लिखा हुआ हमें मिल जाएगा। देखिए दोस्तों क्या होता है कि हम सभी लोग जब वीडियो को रिकॉर्ड करते हैं ना तो मल्टीपल क्लिप हमारा रिकॉर्ड हो जाता है। जैसे कि अगर हम कॉमेडी रिकॉर्ड कर रहे हैं तो एक ही वीडियो के अंदर सारा हम क्लिप तो रिकॉर्ड नहीं कर सकते हैं, मल्टीपल हमारा क्लिप हो जाएगा। तो उस समय आपको उस सारी क्लिप को एक साथ आपको जोड़ना पड़ेगा। अगर आगे पीछे भी हो जाता है तो कोई बात नहीं है, वो मैं आपको इस वीडियो के अंदर वो भी चीज़ बताने वाला हूँ कि किसे आप मैनेज कीजिएगा। जैसे कि मान के चलिए हम जब वीडियो को रिकॉर्ड कर रहे हैं तो एक बार में रिकॉर्ड नहीं हुआ तो उसी पार्ट को हम दोबारा रिकॉर्ड किए, आगे वाला पार्ट को हम दोबारा रिकॉर्ड करें, तीन चार क्लिप हमारा हो गया तो सबको हमें एक साथ जोड़ के रिकॉर्ड जो कि एडिट करना पड़ेगा। तो जैसे कि हम एक पर क्लिक कर दिए, एक हमारा आ गया, अब एग्जाम्पल के लिए मान के चलिए यह भी हमारा वीडियो है, इसको भी हमें एडिट करना है, यह भी है, इसे भी हमें एडिट करना है, एक साथ इस सबको जोड़ना है। अब दोस्तों हमें जितना भी जोड़ना है उस पर हम क्लिक कर देंगे। उसके बाद दोस्तों 1 2 3 इस तरीके से लिखा हुआ मिलेगा और उसके बाद आपको इंपोर्ट पे यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरीके से आ जाता है। अब देखिए, अब यहाँ पर यह आपका इस लाइन में आ चुका है। यह जो आपको व्हाइट कलर का यहाँ पर लाइन दिखाई दे रहा है ना, यह लाइन जहाँ पे रहता है वही चीज़ आपको स्क्रीन पर दिखाई देता है। इसी को देख के हम एडिटिंग करते हैं, जो कि आगे मैं आपको बताने वाला हूँ। अब दोस्तों हम जब यहाँ पर वीडियो को लेके आए तो हमें पता चलता है कि ना बाबू, यह जो हमारा वीडियो है ना, यह वाला, जैसे कि यह वाला हमारा वीडियो है, इस वीडियो को तो हमें इधर रखना है, इससे पहले हमें रखना है और इसको हमें बाद में रखना है, या इसे हमें जो कि इधर रखना है, इसे हमें बीच में रखना है और इसको बाद में रखना है। तो उस समय हम कैसे करेंगे, उस समय सिंपल सा प्रक्रिया है, आपको यहाँ से बाहर निकल जाना है। कोई भी आपका जैसे कि इस पर क्लिक होगा, इससे बाहर निकल जाना है इस तरीके से, कोई भी यहाँ पर लाइनिंग पे आपका क्लिक नहीं होना चाहिए। उसके बाद आपको जो भी वीडियो को आगे पीछे करना है उस पर इस तरीके से दबा के रखिएगा। उसके बाद यह आपका बाहर निकल जाएगा कुछ इस तरीके से। अब इसे शुरू में लेके आना चाहते हैं, बीच में लेके आना चाहते हैं, इधर लेके जाना चाहते हैं, आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। जैसे कि हमारा बीच में आ गया, तो यह दोस्तों आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। अब दोस्तों हमें यहाँ पर याद आता है कि नहीं भैया, यहाँ पर हमें दूसरा क्लिप शुरू में ऐड करना है, जो कि हम यहाँ पर लाइनिंग में नहीं लिए। तो उस समय हम क्या करेंगे, उस समय आपको इस व्हाइट लाइन को जिधर भी ऐड करना है, जैसे कि अगर वीडियो को हमें शुरू में ऐड करना है, इसमें एक और वीडियो को लेके आना है शुरू में, तो हम इस लाइन को शुरू में रखेंगे। अगर हमें लास्ट में जो कि ऐड करना है तो हम इसे लास्ट में लेके आएंगे, अगर हमें बीच में ऐड करना है तो हम बीच में लेके आएंगे। चलिए, हमें शुरू में ऐड करना है या यहाँ पर ऐड करना है, एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूँ, यहाँ पर हमें ऐड करना है तो सिंपली हम यहाँ पर लेके आएंगे। उसके बाद इस प्लस वाले पर क्लिक करेंगे। चलिए क्लिक करते हैं। उसके बाद वीडियोज पे क्लिक करेंगे, जो भी वीडियो को हमें ऐड करना है, जैसे कि एग्जाम्पल के लिए मान के चलिए मुझे ऐड करना है यह वाला वीडियो, तो इस पर हम क्लिक कर देंगे, इंपोर्ट पे क्लिक करेंगे, वह वीडियो हमारा यहाँ पर आ जाएगा, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। इस तरीके से आप दोस्तों शुरू में भी ऐड कर सकते हैं, आगे भी कर सकते हैं, पीछे भी कर सकते हैं, जहां पर भी आपको ऐड करना है इस व्हाइट लाइन को लेके जाना है और यहाँ पर प्लस पे क्लिक करना है। जिस भी वीडियो को आपको ऐड करना है सिंपली उस वीडियो के ऊपर आपको इस तरीके से क्लिक कर देना है, वह दोस्तों आपका वीडियो यहाँ पर ऐड हो जाएगा। तो इस तरीके से आप ऐड कर सकते हैं। अब दोस्तों अब यहाँ पर हम आपको बताते हैं कि आप वीडियो में कट कैसे लगाइएगा। कट लगाने के लिए या वीडियो को एडिट करने के लिए यहाँ पर आपको सबसे पहला ऑप्शन आपको मिलेगा ट्रिम का, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। अगर इस पर आप क्लिक करते हैं तो यह सारा ऑप्शन आपको खुल के आ जाता है। अगर इस पर आप क्लिक नहीं करना चाहते हैं तो सिंपली यहाँ पर जो आप लेयर लिए है ना या वीडियो लिया है, इस पर भी क्लिक कीजिएगा तो वही सारा ऑप्शन यहाँ पर खुल के आ जाता है, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब दोस्तों मैं वीडियो को चलाता हूं और उसके बाद दिखाता हूं कि फालतू के पार्ट को आप कैसे कट करते हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
देखिए यहाँ तक मैं कुछ भी नहीं बोला हूँ। यह हमारा इस साइड का जो पार्ट है ना, फालतू का पार्ट है, इधर का हमारा पार्ट काम का है क्योंकि यहीं से हम बोलना स्टार्ट किया है। तो अब हमें इस साइड के पार्ट को कट करना होगा, तो सिंपली हम वीडियो के ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करेंगे तो यहाँ पर नीचे की तरफ यह सारा ऑप्शन हमें खुल के मिल जाएगा। अगर हम वीडियो के ऊपर क्लिक नहीं करना चाहते तो यहाँ पर नीचे की तरफ हमें ट्रिम का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करेंगे तो वही सारा ऑप्शन यहाँ पर खुल के आ जाता है। अब देखिए हमें इस साइड के पार्ट को कट करना है, इस साइड वाला, तो हम यहाँ पर सिंपली क्लिक करेंगे, यहाँ पर यहाँ पर क्लिक करेंगे तो इस साइड का हमारा कट हो जाएगा। अगर दोस्तों मान के चलिए इस साइड वाला, इस साइड वाला हमें कट करना है, जैसे कि इधर हम आ जाते हैं, यहाँ पर आ जाते हैं, इधर भी हम नहीं बोले हैं तो मान के चलिए यहाँ पे हमें कट करना होगा। चलिए हम यहाँ पर आ जाते हैं। अब देखिए
और आपको अच्छा तरीके से बता देता हूँ।
अब यहाँ से मैं कैमरा को यहाँ से बोलना बंद करके मैं कैमरा को बंद करने के लिए जा रहा हूँ, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर जा रहा हूँ। तो यह भी हमारा फालतू का पार्ट है, तो इसे हमें कैसे कट करना है इस साइड का, वो मैं आपको बता देता हूँ। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
आपको अच्छा तरीके से बता देता हूँ।
यहीं तक बोला हूँ, इस साइड का हमारा फालतू का पार्ट है, तो कट करने के लिए सिंपली वीडियो के ऊपर आप क्लिक कीजिएगा। इस साइड का हमें कट करना है तो यहाँ पर दोस्तों हमें क्लिक करना होगा, यहाँ पे क्लिक करेंगे इस साइड का हमारा कट हो जाएगा। अगर दोस्तों आपको बीच में कहीं कट लगाना होगा तो आप सिंपली बीच वाले पर क्लिक कीजिएगा तो आपका यहाँ पर कट लग जाएगा। और इसके अंदर आप चाहते हैं तो वीडियो को यहाँ पर प्लस वाले पर क्लिक करके ऐड कर सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर दो तीर मार्क आपको दिखाई दे रहा है, इसका मतलब है जैसे कि यह अभी आपको दिखाई दे रहा है, अगर हम इस पर क्लिक करते हैं तो जो पार्ट हम कट किए थे, यानी कि कई बार क्या होता है कि हम सभी लोग जब वीडियो को एडिट करते हैं ना, गलती से कोई गलत चीज़ कर देते हैं, तो हमें फिर से पिछले वाले पेज पे जाना है, तो हम इस पर क्लिक करेंगे ना यहाँ पे, तो हम उसी पेज पे चले जाएंगे। अगर दोस्तों मान के चलिए कि हम गलती से जो कि पिछले वाले पेज पर चले गए, अगले वाले पेज पर जाना है, तो हम फिर से इस साइड वाला हम इस पर क्लिक करेंगे तो वह हमारा कट लगा हुआ आ जाएगा, यानी कि हम उस पेज पे चले जाएंगे। तो यह अभी दोस्तों काफ़ी ज़्यादा काम का होता है, तो कट लगाना हम आपको बता दिए। उसके बाद दोस्तों हम वीडियो पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर कट लगाना आप लोग सीख गए। देखिए कट लगा सकते हैं। और दोस्तों किसी भी पार्ट को यहाँ से आपको डिलीट करना है, इसमें से हटाना है तो डिलीट पे सिंपली क्लिक कीजिएगा तो आप हटा सकते हैं। और यहाँ से दोस्तों इसका डुप्लीकेट भी बना सकते हैं, जो कि आपको यहाँ पर यह ऑप्शन मिल जाता है। तो यहाँ पर ऊपर वाला हम आपको सारे ऑप्शन बता दिए। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए एक चीज़ आपको देखने के लिए मिलेगा, जैसे कि यह हमारा वीडियो है, इस यह वीडियो हमारा बीत रहा है, दूसरा वीडियो स्टार्ट हो रहा है, तो देखिए
बता देता हूँ।
देखिए सिंपल सा हमारा वीडियो यहाँ पर दूसरा आ गया, इसमें कोई भी जो कि एनिमेशन नहीं आया, टेम्पलेट नहीं आया। तो यहाँ पर देखिए आपको एक चीज़ दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पर इस पर अगर हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको बहुत सारा ट्रांजैक्शन देखने के लिए मिलेगा, और जिसको भी आपको पसंद आता है उस पर आप इस तरीके से क्लिक कीजिएगा तो इस तरीके से आपका नॉर्मली आ जाता था, वो बदल जाता था।
बता देता हूँ।
लेकिन अब देखिए यहाँ पर कहाँ गया भाई, यहाँ पर था हमारा, जो कि इस पर हम आए थे, यहाँ पर लगाए थे, तो देखिए यहाँ पर हमारा ब्लैक होके जो कि आ रहा है, तो ये देखने में खूबसूरत दिखाई दे रहा है।
दोस्तों आज के बता देता हूँ।
तो यह लोग देखेंगे भी तो कहेंगे कि अच्छा तरीके से एडिटिंग किया गया है।
बता देता हूँ।
तो यह दोस्तों देखने में काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत दिखाई देता है, तो इसलिए उसका इस्तेमाल आप करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। और दोस्तों हम यहाँ पर वीडियो के ऊपर क्लिक करते हैं। अब देखिए यहाँ पर हमें पहला ऑप्शन मिला है एनिमेशन का। एनिमेशन का मतलब होता है कि आप वीडियो को शुरू में अगर हम इस वीडियो को स्टार्ट करें तो देखिए
दोस्तों आज के मैं इस
इसमें कुछ भी आपको एनिमेशन नहीं दिखाई दे रहा है, सिंपल सा हमारा वीडियो स्टार्ट हो रहा है। अगर दोस्तों हम चाहते हैं इसमें एनिमेशन देना जिससे कि ब्लैक होकर हमारा जो कि वीडियो आए, तो वह दोस्तों आप देख सकते हैं एनिमेशन पे क्लिक कीजिए, यहाँ पर बहुत सारा एनिमेशन मिल जाएगा, जो कि इन में भी शुरू में दे सकते हैं, आउट में दे सकते हैं, लास्ट में दे सकते हैं, कॉम्बो का ऑप्शन मिल जाएगा जो कि आगे पीछे आपका अपने आप लग जाएगा, तो वह भी आप कर सकते हैं। इस पर हम क्लिक कर दिए और दोस्तों हम इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से सेकेंड को भी हम माइनेज कर सकते हैं, जैसे कि हम मान के चलिए यहाँ पर 0.5 सेकेंड पर रख देते हैं, जो कि रख दिए तो आप देखिए यहाँ पर हमारा वीडियो स्टार्ट हो रहा है।
दोस्तों आज के मैं इस दोस्तों आज के मैं इस वीडियो में आप लोग को
तो पहले सिंपल सा नॉर्मल स्टार्ट हो जाता था, लेकिन अभी ब्लैक और तब स्टार्ट हो रहा है, तो ये देखने में खूबसूरत दिखाई देता है।
दोस्तों आज के मैं इस
तो इसका दोस्तों आप चाहते हैं तो इस्तेमाल कर सकते हैं। एनिमेशन वाला मुझे पसंद आता है, इसलिए मैं आपको बताया हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको दूसरा जो ऑप्शन मिला है वह वॉल्यूम का मिला है। इस पर क्लिक करके आप अपने वीडियो के आवाज़ को यहाँ से आप बढ़ा सकते हैं, यहाँ से आवाज़ को आप बढ़ा सकते हैं। जैसे कि अभी आपको उतना ज़्यादा जो कि कंफर्म नहीं मिला होगा, लेकिन आप जब एडिट कीजिएगा ना, आवाज़ बढ़ाइएगा तो यहाँ पर 200% तक इसे आप लेके जा सकते हैं।
वीडियो में आप लोग को बता
तो यह दोस्तों आपको पता चलेगा कि कैसा आपको परफॉर्मेंस मिल रहा है। कई बार क्या होता है कि हमारे वीडियो में आवाज़ कम रहता है तो हम आवाज़ बढ़ाना चाहते हैं तो यहाँ से आवाज़ बढ़ा सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर फीड इन और फीड आउट का ऑप्शन मिला है। इसका मतलब क्या होता है दोस्तों, कई बार क्या होता है कि हम सभी लोग जैसे कि यहाँ पर ये वीडियो हमारा शुरू हो रहा है तो हमारा पूरा का पूरा आवाज़ आ रहा है, देखिए शुरू से ही आवाज़ आ रहा है, लेकिन हम चाहते हैं कि शुरू में हमारा आवाज़ कम रहे, धीमा रहे और धीरे से हमारा आवाज़ बढ़े।
दोस्तों आज के
तो हम इस पर क्लिक करके वॉल्यूम पे क्लिक करेंगे और यहाँ से हम फिर इनको यहाँ पर जितना भी सेकंड तक लेके जाना चाहते हैं, जैसे कि यहाँ पर देखिए हम एक सेकंड पर लेके चले जाते हैं, एक सेकंड पर, और अब स्टार्ट करके देखते हैं,
दोस्तों आज के मैं इस वीडियो।
एक सेकंड के बाद ही हमारा पूरा आवाज़ आ रहा है। तो यह दोस्तों आप कर सकते हैं। और दोस्तों आप यहाँ पर फीड इन में भी कर सकते हैं, फीड आउट में भी कर सकते हैं। अगर आप अपने वीडियो के आवाज़ को बंद करना चाहते हैं, बिल्कुल म्यूट हो जाए तो म्यूट पर क्लिक कर दीजिएगा तो कोई भी आवाज़ नहीं आएगा, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कोई भी आवाज़ यहाँ पर आने वाला नहीं है। तो यह अभी दोस्तों काफ़ी अच्छा ऑप्शन है जो कि आप लोगों को बताना हम चाहते थे, तो दोस्तों हम यहाँ पर आपको बता दिए। अब दोस्तों हम यहाँ पर एनिमेशन को भी हटा देते हैं जिससे कि आपको समझाने में जो कि आसानी हो।
अब दोस्तों यहाँ पर वॉल्यूम वाला हम आपको बता दिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर अगला ऑप्शन हमें मिलता है क्रॉप का। क्रॉप पे हम क्लिक करते हैं तो हम यहाँ से अपने वीडियो को क्रॉप कर सकते हैं आप अपने हिसाब से। और दोस्तों यहाँ पर बहुत सारा आपको रेशियो भी मिल जाता है कि जिस रेशियो में आप क्रॉप करना चाहते हैं उस रेशियो में आप कर सकते हैं। जैसे कि देखिए आप अपने हिसाब से जो कि यहाँ पर क्रॉप कर सकते हैं।
इस वीडियो में आप लोग को बताने
मुझे नहीं लगता है कि उतना ज़्यादा यह काम का आप लोगों के लिए होने वाला है, लेकिन था तो हम आपको बता दिए। अब दोस्तों यहाँ पर उसके बाद अगला जो ऑप्शन है ना वही स्पीड वाला है। तो इससे पहले मैं यहाँ पर कोई ट्रैक्टर वाला हम जो वीडियो लिया है इसके ऊपर आ जाते हैं, जिससे कि हम आपको समझा पाए। चलिए यहाँ पर हम अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं और उसके बाद हम आपको समझाते हैं। यहाँ से हम इसे कट कर लेते हैं। देखिए यह जो हमें ऑप्शन मिला है ना अगला स्पीड वाला मिला है। यहाँ से आप अपनी वीडियो को फास्ट बना सकते हैं, स्लो मोशन बना सकते हैं, फास्ट मोशन बना सकते हैं। जैसे कि स्पीड पे हम क्लिक करते हैं तो यहाँ से दोस्तों अगर आप अपने वीडियो के स्पीड को बढ़ाना चाहते हैं तो इस साइड में कर दीजिए। देखिए अगर हम नॉर्मल रखें ना तो वन एक्स पे हमारा नॉर्मल रहता है, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। नॉर्मल पे क्लिक कर देते हैं। देखिए हमारा ट्रैक्टर कितना आराम से चल रहा है, आराम से ट्रैक्टर चल रहा है, जो कि आप देख सकते हैं कि जोतनी कर रहा है। अगर मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ और स्पीड के अंदर जाता हूँ और यहाँ से मैं स्पीड को बढ़ा देता हूँ तो अब देखिए देखिए हमारा ट्रैक्टर कितना जल्दी जल्दी जुताई कर रहा है। तो दोस्तों आप यहाँ से स्पीड को बढ़ा सकते हैं, अपनी वीडियो को फास्ट मोशन कर सकते हैं। इस साइड में खींच के कर दीजिएगा तो आपका स्लो मोशन हो जाएगा। जैसे कि देखिए यहाँ पर हमारा स्लो मोशन हो चुका है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा स्लो मोशन हो चुका है। और स्लो मोशन का भी आप चाहते हैं तो काम कर सकते हैं। अभी दोस्तों हमें उसका ज़रूरत नहीं है, हम नॉर्मल रहने देते हैं। आप लोगों को बताने के लिए हम बता दिए कि यहाँ से आप जो कि वीडियो को स्लो फास्ट कर सकते हैं, जो कि आपको ऑप्शन अभी दिखाई दे रहा था। उसके बाद दोस्तों हमें जो नेक्स्ट ऑप्शन मिलता है वो मिलता है एक्सट्रैक्ट ऑडियो का। इसका मतलब है कि अगर आप अपने वीडियो से आवाज़ को बाहर निकालना चाहते हैं तो आप दोस्तों यहाँ पर जो कि एक्सट्रैक्ट ऑडियो कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर हम क्लिक किए तो 100% होगा और वीडियो से हमारा आवाज़ बाहर निकल चुका है। अब हम दोस्तों चाहे तो यहाँ पर हम ऑडियो को एडिट कर सकते हैं। ऑडियो एडिट करने का यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा। जैसे कि इसमें जो भी आवाज़ बाहर का आ रहा है, नॉइस आ रहा है, उसे हम यहाँ से इस पर क्लिक कर देंगे तो नॉइस हमारा रिमूव हो जाएगा। देखिए
दोस्तों आज के मैं इस वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूँ कि filmora app video editing.
जो कि आप देख सकते हैं कि नॉइस हमारा बाहर निकल गया। यह दोस्तों आप वीडियो के साथ भी कर सकते हैं। वीडियो पर भी आप यहाँ पर क्लिक कीजिएगा ना तो इसमें आपको नॉइस का आपको ऑप्शन मिल जाएगा, जो कि बाहर निकाल सकते हैं। अब दोस्तों आप यहाँ पर ऑडियो को आगे पीछे कर सकते हैं। कई बार हम लोग माइक इस्तेमाल नहीं करते हैं तो हमारा वीडियो चलता है आगे आगे, अब आ जाता है पाछे पाछे, तो वह दोस्तों इस समय हम इसका काम कर सकते हैं। और दोस्तों इस वीडियो के ऊपर हम कोई वॉइस ओवर करना चाहते हैं तो वह भी हम कर सकते हैं, जो कि यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा। म्यूजिक भी ऐड कर सकते हैं, यानी कि ऑडियो का आप अपना सारा काम यहाँ से कर सकते हैं। चलिए दोस्तों यह ऑप्शन था जो कि हमें बताना था, हम आप लोगों को बता दिए। उसके बाद दोस्तों यह आपको दिखा दिए, यह है ऑटो कैप्शंस का। अगर दोस्तों आप अपने वीडियो में कैप्शंस यूज करना चाहते हैं तो कैप्शंस का इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कि जो भी बोलिएगा वही चीज़ आपका लिखा हुआ यहाँ पर आएगा, जिस भी भाषा में आप चाहते हैं उस भाषा में आप कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों आपको भाषा भी मिल जाता है, तो इसका इस्तेमाल आप चाहते हैं तो कर सकते हैं। उसके बाद यह जो आपको एम ए एस के मास्क का ऑप्शन मिला है, इस पर हम क्लिक करते हैं। तो कई बार आप लोग देखे होंगे बड़े बड़े यूट्यूबर का कि जैसे कि उनके मोबाइल का स्क्रीन चल रहा है, उनका जो वीडियो आ रहा है, उनका जो फोटो जा रहा है वो गोल आकार में आ रहा है उनका वीडियो का, तो वह दोस्तों आप यहाँ से कर सकते हैं, इसे इस तरीके से बढ़ा सकते हैं और यहाँ पर गोल आकार दे सकते हैं और इसे जहाँ पर इस्तेमाल करना चाहते हैं उस वहाँ पर आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। दोनों उंगली की मदद से आप इसे छोटा भी कर सकते हैं और जहाँ पे इस्तेमाल करना चाहते हैं वहाँ पर इस्तेमाल आप इसका कर सकते हैं।
इस वीडियो में आप लोग को बताने वाला
तो यह दोस्तों यहीं से किया जाता है। यह दोस्तों आप सीख लीजिए, आपको आगे काम आने वाला है जो कि हम आपको बता दिए। उसके बाद यह है हमारा स्मार्ट कटआउट का। अगर हम इस पर क्लिक करते हैं तो दोस्तों यह हमारा जो कि बैकग्राउंड हम यहाँ पर एक लिए हैं उसमें दोस्तों काफ़ी अच्छा तरीके से काम करने वाला है। जैसे कि देखिए यहाँ पर हम अगर अपने वीडियो को परफेक्ट साइज में लेके आना है, जैसे कि यहाँ पर इतना पे लेके आना है, तो दोनों उंगली की मदद से हम चाहें तो इसे जो कि जूम भी कर सकते हैं और अपने हिसाब से हम सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर हमें जो ऑप्शन मिला है ना, यहाँ पर स्मार्ट कटआउट का, अगर हम इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर कुछ ऑप्शन आपको मिला है। जैसे कि अगर आप इस वीडियो के बैकग्राउंड को रिमूव करते हैं तो यहीं से रिमूव बैकग्राउंड पर आप क्लिक कर दीजिएगा तो आपके वीडियो का जो बैकग्राउंड है वह रिमूव हो जाता है। लेकिन यहाँ से उतना अच्छा तरीका से यह रिमूव नहीं होता है, एक और तरीका है जो कि मैं आपको बताने वाला हूँ। और यहीं पे आपको क्रोमा की का भी ऑप्शन मिल जाता है। तो आप दोस्तों इसका इस्तेमाल चाहते हैं करना ना, तो आप दोस्तों कर सकते हैं, जो कि यह भी काम का है।
आप सभी लोगों के लिए, इसलिए
लेकिन दोस्तों वीडियो का अगर बैकग्राउंड को आपको रिमूव करना है तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए, आपको वह भी ऑप्शन हम आपको जो कि दिखाने वाले हैं, जो कि आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आने वाला है। उस तरीके से अगर वीडियो के बैकग्राउंड को रिमूव कीजिएगा तो और भी ज़्यादा आपको पसंद आने वाला है, आपका वीडियो का क्वालिटी काफ़ी बेहतर होने वाला है, वह मैं आपको बताने वाला हूँ। तो यहाँ तक हम आ गए थे स्मार्ट कटआउट तक। अब यह हमारा मोशंस का ऑप्शन है। अगर दोस्तों हम इस पर क्लिक करते हैं ना, तो कई बार क्या होता है कि हम सभी लोग अपने वीडियो में किसी और को हम रिकॉर्ड कर लेते हैं या स्क्रीन रिकॉर्डिंग करते हैं ना, तो उसमें हमें जो कि ब्लर करना होता है, कोई ऐसा पार्ट है जिसे हमें ब्लर करना है अपने वीडियो के अंदर, तो हम दोस्तों यहाँ पर जो कि हमें मोशंस का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, कहाँ पे गया भाई, यहाँ पर इस पर हम क्लिक करेंगे तो जैसे कि हम इस पर क्लिक करेंगे तो इस तरीके से हो जाएगा, इस पर क्लिक करेंगे तो ऐसा, इस पर क्लिक करेंगे तो ऐसा, और इसे हम बढ़ा भी घटा सकते हैं कि कम ज़्यादा हम चाहे तो कर सकते हैं।
आज के मैं इस वीडियो में आप
उसके बाद दोस्तों हम यहाँ से रिप्लेस भी कर सकते हैं और दोस्तों इसे हम जहाँ पर चाहें वहाँ पर ले जाके हम इसे ब्लर कर सकते हैं। तो अगर आप अपने वीडियो के जो कि वीडियो में कुछ ब्लर करना चाहते हैं तो वह दोस्तों ब्लर कर सकते हैं और दोस्तों इसका ऑप्शन आपको यहाँ पर मिल जाता है। तो यह दोस्तों काम का है, जो भी लोग स्क्रीन रिकॉर्डिंग वीडियो बनाते हैं उन्हें दोस्तों यह काफ़ी ज़्यादा काम का आने वाला है। तो कहाँ तक हम गए थे भाई, यहाँ पर गए थे हम जो कि यहाँ पर मोशंस तक, कहाँ गया भाई हमारा, जो कि मोशन तक, यहाँ तक। अब दोस्तों यह अगला हमें ऑप्शन मिल रहा है रिप्लेस का। अगर दोस्तों आप चाहते हैं कि इस वीडियो को हम हटा दें, किसी और वीडियो को जोड़ लें इसी लाइन में, तो आप रिप्लेस पे क्लिक करके दूसरे वीडियो को आप रिप्लेस कर सकते हैं, जो कि ऑप्शन है। यहाँ पर रोटेट का ऑप्शन है। अगर आप अपने वीडियो को रोटेट करना चाहते हैं, मोड़ना चाहते हैं, तो वह दोस्तों आपको ऑप्शन मिल जाता है। उसके बाद दोस्तों यहाँ से आप वाटरमार्क को कस्टमाइज कर सकते हैं, जो कि आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाता है। अगर वाटरमार्क को हटाना चाहते हैं तो यहाँ पर आप जो कि वाटरमार्क को हटा सकते हैं। वाटरमार्क चाहिए तो इस पर क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर वाटरमार्क आपका आ जाएगा, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। इसका मतलब है कि इस पर आप क्लिक कीजिएगा तो बहुत सारा आपको फनी क्लिप मिल जाएगा। उससे दोस्तों आप चाहते हैं तो अपने वीडियो में इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर 2000 ईयर लेटर जो कि आपको देखने के लिए मिलता है, कई बार काफ़ी लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। मैं भी दोस्तों काफ़ी बार इस्तेमाल किया हूँ, तो यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं और अपने वीडियो में इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि मुझे काफ़ी पसंद आता है। मैं काफ़ी बार इसका इस्तेमाल करता हूँ। उसके बाद प्रोग्रेस है, इस पर आप क्लिक करके दोस्तों यहाँ पर अगर वीडियो के अंदर कुछ आपको लिखना है तो वह दोस्तों आप यहाँ से लिख सकते हैं। अगर दोस्तों आप चाहते हैं डिस्क्रिप्शन में लिखना है यहाँ पर वीडियो के ऊपर ही, तो वह दोस्तों आप लिख सकते हैं। तो यहाँ पर जो भी ऑप्शन था वो सारे ऑप्शन के बारे में हम आपको बता दिए हैं कि आखिर इसका क्या मतलब होता है, कि यहाँ पर जो भी ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा था इस सब के बारे में मैं आपको बता दिया हूँ। अब दोस्तों यहाँ पर हम वीडियो के ऊपर क्लिक करते हैं तो यह जो सारा ऑप्शन मिल रहा है ना, वही हम यहाँ पर ट्रिम पे क्लिक कर रहे हैं तो वही सारा ऑप्शन है, लेकिन वहीं से हमें मिल जा रहा है। तो यह हम आपको बता दिए। उसके बाद अगला जो हमें ऑप्शन मिला है वह मिला है ऑडियो का। इस पर हम क्लिक करेंगे तो हम अपने वीडियो के ऊपर बैकग्राउंड म्यूजिक को लगा सकते हैं। वह म्यूजिक हमें यहाँ पर ए आई म्यूजिक भी मिल जाएगा, म्यूजिक का ऑप्शन मिल जाएगा जो कि फिल्मोरा से हम ले सकते हैं। अगर दोस्तों आप चाहते हैं साउंड इफेक्ट तो वह भी आपको मिल जाएगा। और दोस्तों साथ ही साथ अगर आप वॉइस ओवर करना चाहते हैं इसके ऊपर तो यहाँ पर क्लिक कीजिएगा और दोस्तों यहाँ पर क्लिक कर दीजिएगा और जो भी यहाँ पर बोलिएगा ना वह रिकॉर्ड होगा और दोस्तों आपके वीडियो के अंदर सेव होगा। जैसे कि रिकॉर्ड हो रहा है, हम यहाँ पर रोक देते हैं और यहाँ से सेव करते हैं। देखिए
दोस्तों आज के मैं इस वीडियो
और इस वीडियो के जो आपके वीडियो में पहले से आवाज़ है उसे यहाँ से बंद कर दीजिए और उसके बाद यहाँ पर देखिए
और जो भी यहाँ पर बोलिए।
वह दोस्तों यहाँ पर आपका आ चुका है और यहाँ से चाहते हैं तो आप इसे डिलीट कर सकते हैं, जो कि मुझे लगा कि आप लोगों को बताना चाहिए। काफ़ी लोग वॉइस ओवर करते हैं तो उन लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा काम का है। अगर दोस्तों आप अपने वीडियो के अंदर जो कि फाइल में कोई सॉन्ग है उसे ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ से आप कर सकते हैं। या जो आपको एम आई एन ई दिखाई दे रहा है इस पर आप क्लिक कीजिएगा और उसके बाद यहाँ पर फाइल मैनेजर में जाइएगा तो आप अपने हिसाब से फाइल मैनेजर से कोई भी आवाज़ को लेके आ सकते हैं और वीडियो के ऊपर इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यह दोस्तों हमें ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ से वॉइस ओवर, म्यूजिक ऐड, यह सारा काम आप कर सकते हैं। उसके बाद यह टेक्स्ट का ऑप्शन है और ऐड पे क्लिक करके कुछ भी आप लिख दीजिएगा। यहाँ पर फॉन्ट मिल जाएगा, टेम्पलेट मिल जाएगा, आर्ट्स मिल जाएगा, एनिमेशन मिल जाएगा। आप दोस्तों इसका चाहते हैं तो इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं दोस्तों ज़्यादातर एनिमेशन का इस्तेमाल करता हूँ जिससे कि देखने में हमारा काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत दिखाई देता है। और दोस्तों मैं जो स्टॉक मार्केट वाला वीडियो रिकॉर्ड करता हूँ उसमें दोस्तों इसका इस्तेमाल करता हूँ, इन में, आउट में, कॉम्बो में।
दोस्तों आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। कुछ भी आप लिख सकते हैं, यहाँ पर जो भी आपको लिखना है वह दोस्तों आप लिख सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर फॉन्ट भी इसका आप चेंज कर सकते हैं और अपने वीडियो के ऊपर आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ आ जाएगा, यहाँ पर स्टाइल पे क्लिक करके आप इसके कलर को चेंज कर सकते हैं, वह सारा कुछ ऑप्शन आपको मिल जाता है। अगर दोस्तों आप चाहते हैं अपने वीडियो के ऊपर कुछ लिखना तो वह दोस्तों यहाँ से आप लिख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों हमें ऑप्शन मिल जाता है स्टिकर का। स्टिकर पर हम क्लिक करते हैं तो बहुत सारा इसमें आपको ग्राफिक स्टिकर मिल जाता है, जिसका अगर आप चाहते हैं तो इस्तेमाल आप कर सकते हैं। अभी थोड़ा लाइट कट गया है तो हम लाइट जला लेते हैं, फ्लैश लाइट, जिससे कि आपको यहाँ पर देखने में अच्छा लगे। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि बहुत सारा आपको स्टिकर मिल जाएगा, थ्री डी स्टिकर मिल जाएगा, इमोजी मिल जाएगा। उसका इस्तेमाल आप चाहते हैं तो अपने वीडियो के अंदर कर सकते हैं, जो कि मुझे काफ़ी अच्छा लगता है, मैं इस्तेमाल करता हूँ वह बता रहा हूँ। अब दोस्तों यह जो आपको पीआईपी का ऑप्शन मिला है, यह दोस्तों काफ़ी ज़्यादा काम का ऑप्शन होता है। इसका मतलब होता है कि अगर हम वीडियो के ऊपर कोई वीडियो लगाना चाहते हैं, जैसे कि यह वीडियो चल रहा है, अगर हम चाहते हैं कि बगल में हमारा स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी दिखाई दे तो हम यहाँ पर वीडियो के ऊपर क्लिक करेंगे, इसे दोनों उंगली की मदद से जूम करेंगे और यहाँ पर दोस्तों हम अपने हिसाब से इसे यहाँ पर लेके आ जाएंगे। उसके बाद दोस्तों हम यहाँ से बैक करेंगे और पीआईपी का जो कोई ऑप्शन हमें दिखाई दे रहा है इस पर हम क्लिक करेंगे और जो भी हम स्क्रीन रिकॉर्डिंग लगाना चाहते हैं अपने वीडियो के ऊपर वह दोस्तों हम स्क्रीन रिकॉर्डिंग लगा सकते हैं, जो कि यहाँ पर हमें वह वीडियो मिल जाएगा। तो दोस्तों आप फोटो भी लगाना चाहते हैं तो फोटो भी लगा सकते हैं, वीडियो लगाना चाहते हैं तो वीडियो लगा सकते हैं। जैसे कि एग्जांपल के लिए मान के चलिए कि यहाँ पर हमें स्क्रीन रिकॉर्डिंग कोई नहीं मिल रहा है तो हम कोई वीडियो को लगाना चाहते हैं, जैसे कि इस वीडियो को लगाना चाहते हैं तो इस पर क्लिक कर देंगे और यहाँ पर हम इसे जहाँ पर भी चाहते हैं वहाँ पर लेके आ जाएंगे और वीडियो को स्टार्ट करेंगे तो दो दो वीडियो हमारा एक साथ चलेगा।
दोस्तों आज के मैं इस वीडियो
और वीडियो को अगर आपको जोड़ना है तो तीन तीन वीडियो, जैसे कि न्यूज़ चैनल में आप लोग देखते होंगे कि चार चार पाँच पाँच वीडियो वो लोग इस्तेमाल करते हैं, तो वह दोस्तों आप यहाँ से आके जो कि कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर यह वीडियो हमारा आ गया, तो दोस्तों आप लोग देखते होंगे कि न्यूज़ चैनल पे काफ़ी लोग इस तरीके का इस्तेमाल करते हैं, तो वह दोस्तों आप काम यहीं से कर सकते हैं। और दोस्तों इसके आप जो कि रेशियो को भी यहाँ से चेंज कर सकते हैं, क्रॉप भी कर सकते हैं, वह सारा ऑप्शन आपको मिल जाएगा। मोशंस भी दे सकते हैं, अगर मोशंस आपको देना है तो वह भी आप दे सकते हैं। तो दोस्तों अभी मुझे उसका काम नहीं है, आप लोगों को बताने के लिए बता दिए। जैसे कि अगर स्क्रीन रिकॉर्डिंग हमें लेके आना है तो स्क्रीन रिकॉर्डिंग पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर क्लिक करेंगे और उसके बाद दोस्तों हम इसे थोड़ा बड़ा कर लेंगे और यहाँ पर लेके आ जाएंगे और इसके आवाज़ को हम यहाँ से म्यूट कर देंगे और उसके बाद दोस्तों हम इसे यहाँ पर अपनी उंगली की मदद से इसे खींच के इस साइड में कर देंगे। और देखिए
दोस्तों आज के मैं इस वीडियो में
ज़्यादातर आप लोग मेरे वीडियो को देखते होंगे तो कुछ इसी तरीके से आपको दिखाई देता है। एक साइड में मैं रहता हूँ, एक साइड में स्क्रीन रिकॉर्डिंग चलता है, तो वह दोस्तों काम यहीं से किया जाता है। तो यह दोस्तों आप लोग जान लीजिए। और उसके बाद दोस्तों पीआईपी तक हम आ गए। उसके बाद इफेक्ट का ऑप्शन मिल जाता है, तो अगर आप अपने वीडियो के अंदर इफेक्ट का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो इफेक्ट दे सकते हैं, जो कि दोस्तों काफ़ी खूबसूरत दिखाई देता है। अगर इफेक्ट देते हैं तो हिलता डुलता हुआ वीडियो आप बना सकते हैं। इफेक्ट में आपको यहाँ पर बहुत सारा ऑप्शन मिल जाता है, जो भी आपको चाहिए उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कि हम इस पर क्लिक कर देंगे तो इस तरीके से हमारा हिलता डुलता हुआ वीडियो जो कि हमारा बनने वाला है।
आपको बताने वाला हूँ कि filmora app से वीडियो एडिटिंग कैसे की जाती है। आपको बताने वाला हूँ।
तो इफेक्ट आप दे सकते हैं और जहाँ तक आपको देना है वहाँ तक आप दे सकते हैं। उसके बाद फिल्टर का ऑप्शन है, फिल्टर के बारे में बताने की ज़रूरत नहीं है कि काली भैंस को उजली बनाना चाहते हो तो वह दोस्तों आप फिल्टर देखिए यहाँ पर बना सकते हैं, जो कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। आज के डेट में फिल्टर के बारे में बताने की जरूरत नहीं है, सभी लोगों को फिल्टर के बारे में अच्छा तरीके से पता है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर इस पर अगर आप क्लिक करते हैं तो अगर आप अपने वीडियो के अंदर, जैसे कि यह मेरा वीडियो है, मैं इसे थोड़ा छोटा कर लेता हूँ, यहाँ पर लेके आ जाता हूँ। अगर हमारा यह वीडियो है जिसमें परफेक्ट लाइट हमारा रिकॉर्डिंग नहीं हुआ है तो दोस्तों हम यहाँ पर आके जो कि चाहे तो यहाँ पर हम एक्सपोजर को कम और ज़्यादा कर सकते हैं, यहाँ पर कॉन्ट्रास्ट को हम ज़्यादा और कम कर सकते हैं। यहाँ से दोस्तों बहुत सारा आपको मिल जाता है, जैसे कि ब्राइटनेस को अगर बढ़ाना है कम करना है तो वो कर सकते हैं। यहाँ से दोस्तों ट्यून कर सकते हैं, जो कि आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल रहा है, रंग बदल सकते हैं। यह सारा आपको ऑप्शन मिल जाएगा एक ही वीडियो के अंदर। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर ट्रैक स्विच का आपको ऑप्शन मिल जाता है कि अगर आप चाहते हैं तो ट्रैक अपना स्विच कर सकते हैं, जो कि गाना रिकॉर्डिंग हम लोग करते हैं तो उस समय दोस्तों इसका इस्तेमाल करते हैं हम लोग, जैसे कि हमारा आवाज़ भी आएगा, हमारा वीडियो भी चलेगा, जो कि सारा काम यहाँ से आप कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप वीडियो को एडिट कर सकते हैं, जो कि आपको पता चल गया। अब दोस्तों जब भी आपको वीडियो को एडिट करना है तो यहाँ पर कटआउट आप लगा लीजिएगा और उसके बाद दोस्तों कटआउट लगा लेने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर वीडियो को जोड़ना चाहते हैं तो सिंपली वीडियो को आप जोड़ सकते हैं। जैसे कि मैं क्या करता हूँ कि यहाँ पर वीडियो हम ले लिए, कटआउट लगा लिए, फट से पी आई पी पे क्लिक करते हैं और यहाँ पर स्क्रीन रिकॉर्डिंग ले लेते हैं और यहाँ पर इस तरीके से कर देते हैं। वीडियो के ऊपर क्लिक करने के बाद हम इसे दोस्तों इस साइड में कर देते हैं और उसके बाद दोस्तों वीडियो को यहाँ पर हम आगे पीछे करके इसे मैच कर लेते हैं और उसके बाद दोस्तों इसके आवाज़ को हम यहाँ से बंद कर देते हैं। हमारा वीडियो हो गया तैयार। एक्सपोर्ट पे क्लिक करेंगे और दोस्तों यहाँ पर आपको सारा ऑप्शन मिल जाएगा, जैसे कि टू के में चाहिए तो टू के, फोर के में चाहिए तो फोर के। एक्सपोर्ट पे क्लिक कर देंगे, हमारा वीडियो यहाँ पर सेव होने लगेगा। एक्सपोर्ट पे क्लिक करेंगे, एक्सपोर्ट पे क्लिक करेंगे, हमारा हंड्रेड परसेंट तक होगा और हमारा वीडियो सेव होने लगता है। अब दोस्तों यहाँ पर एक चीज़ हम आप लोगों को नहीं बताए होंगे, आप लोगों को शायद याद होगा कि हम आपको बोले थे कि बैकग्राउंड अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो वो अलग से मैं आपको बताने वाला हूँ। तो बैकग्राउंड अगर आप अपने वीडियो के चेंज करना चाहते हैं तो सिंपली आपको यहाँ पर न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक करना होगा। जो भी आपको बैकग्राउंड लेना है, एग्जाम्पल के लिए अगर कोई बैकग्राउंड होगा तो हम ले लेते हैं, जैसे कि मान के चलिए यह बैकग्राउंड मुझे लेना है, यह बैकग्राउंड लेना है, बैकग्राउंड ले लिए। अब दोस्तों इसे आपको छोटा बड़ा जितना भी करना है, वीडियो भी आप चाहते हैं तो वीडियो भी आप ले सकते हैं। मैं हाल फिलहाल फोटो लिया हूँ। अब दोस्तों आपको क्या करना है कि यहाँ पर पी I P पे क्लिक करना है। उसके बाद जिस भी वीडियो के आपको बैकग्राउंड को रिमूव करना है, जैसे कि यह हमारा वीडियो है तो इस पर हम क्लिक करेंगे। आप बैकग्राउंड रिमूव करना चाहते हैं तो एक ही कलर के पर्दा पे या दीवार हो उस पे, ऐसे जगह पे आप वीडियो को रिकॉर्ड कीजिएगा, आपके बैकग्राउंड में एक ही कलर का होना चाहिए। जैसे कि हम ग्रीन पर्दा पे रिकॉर्ड किए हैं, पूरा ग्रीन आपको दिखाई दे रहा है और साथ ही साथ इसमें शेडो भी नहीं बनना चाहिए।
उसके बाद दोस्तों यहाँ पर नीचे की तरफ आइए और यहाँ पर क्रॉप में आइए और यहाँ से दोस्तों इसे आप इस तरीके से क्रॉप कर लीजिए और यहाँ पर शेडो भी नहीं बनना चाहिए। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर सही पे क्लिक कर दीजिए और इसे दोस्तों आप अपने हिसाब से झुकी यहाँ पर छोटा बड़ा कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है कि यहाँ पर हम वीडियो को लेके आ गए। उसके बाद दोस्तों आपको इस साइड में इस तरीके से ढूंढना है। इसमें ढूंढिएगा ना तो आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा जो कि यहाँ पर मैं बैक कर देता हूँ, यहाँ पर वीडियो पे क्लिक करता हूँ तो एक ऑप्शन आपको यहाँ पर मिलेगा जो कि स्मार्ट कट आउट का। इस पे हम क्लिक करेंगे, जो कि हम आपको बताए थे ना स्मार्ट कट आउट से आप वीडियो के बैकग्राउंड को रिमूव कर सकते हैं, उसी पे क्लिक करना है। अगर हम यहाँ पर रिमूव बैकग्राउंड पे क्लिक करते हैं ना तो थोड़ा थोड़ा यहाँ पर शेडो आ जा रहा है। हमें क्लिक करना है क्रोमा की पे, और क्रोमा की पे क्लिक करने के बाद यह जो आपको यह जो आपको दिखाई दे रहा है ना गोल कलर, जिस भी बैकग्राउंड को आपको रिमूव करना है उस पर इस तरीके से आपको ले जाके सिंपली छोड़ देना है, छोड़ दीजिएगा। और उसके बाद दोस्तों यहाँ से आप इसे इसे आगे पीछे करके आप माइनस कर सकते हैं। और अब स्टार्ट करके देखिए, देख सकते हैं काफ़ी अच्छा तरीके से हमारा बैकग्राउंड रिमूव हो चुका है और हमारा मैच भी कर चुका है। तो दोस्तों इस तरीके से आप चाहते हैं तो बैकग्राउंड को रिमूव कीजिएगा ना तो काफ़ी प्रोफेशनल तरीके से आपका रिमूव हो जाएगा। और जहाँ तक आपका वीडियो है वहाँ तक इसे खींच के ले जाइए और ले जाने के बाद दोस्तों आप क्या कीजिए कि यहाँ तक हम लिए हैं तो यहाँ पर हम कट लगा देंगे, यहाँ पर इस साइड से कट कर देंगे और वीडियो के अंदर भी इस साइड से कट कर देंगे और एक्सपोर्ट पे क्लिक करके हम एक्सपोर्ट कर लेंगे, हमारा वीडियो हमारे फ़ोन में सेव हो जाएगा। और इस तरीके से आप बैकग्राउंड को भी रिमूव कर सकते हैं।
तो दोस्तों कई लोगों में क्या हो रहा है कि जब वीडियो को वह एक्सपोर्ट करते हैं, जैसे कि हम यहाँ पर वीडियो अपना तैयार कर लिए, एक्सपोर्ट करना है तो यहाँ पर क्लिक करते हैं तो भैया कुछ लोगों में इस तरीके का ऑप्शन आ रहा है। तो यहाँ से आप फोर के क्वालिटी सेलेक्ट कर लीजिए और यहाँ से आप अपना फ्रेम रेट सेलेक्ट कर सकते हैं, जैसे कि हम 60 एफ पी एस रहने देते हैं। और उसके बाद दोस्तों यह रिमूव वाटर मार्क वाला आपको चालू रखना है। यह इसलिए चालू रखना है क्योंकि आप नहीं चाहते हैं कि आपके वीडियो में वाटर मार्क आए। अगर इसे आप ऑफ कर दीजिएगा इस तरीके से, यहाँ पर क्लिक करके ऑफ कर दीजिएगा और जब आप वीडियो को सेव कीजिएगा तो वाटर मार्क आ जाएगा, तो इसलिए इसको चालू रखना है। यहाँ से आप चाहते हैं तो इसको भी ऑन कर सकते हैं, चाहते हैं तो ऑफ कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इसको आप ऑन कर दीजिएगा और उसके बाद एक्सपोर्ट पे क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद ये जीरो से हंड्रेड परसेंट तक होगा और उसके बाद आपके फ़ोन में यह सेव हो जाएगा। तो इस तरीके से filmora app से वीडियो एडिट किया जाता है। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइए। चलिए अगले वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए दोस्तों बाय।